झारखंड में बड़ी मात्रा में कैश मिलने के बाद अब ED ने बड़ा एक्शन लेते हुए मंत्री आलमगीर आलम के PS और उनके नौकर को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि बीते दिन यानी कि सोमवार को ED ने उनके PS के नौकर के घर छापेमारी की और छापेमारी में 30 करोड़ कैश बरामद हुआ और वहीं कैश बरामद होने के बाद लगातार ये सारी चर्चाएं होती रही और वहीं सूत्रों की माने तो रात भर उन लोगों से पूछताछ के बाद अब आज सुबह सुबह ED ने बड़ा एक्शन लिया है। ED ने बड़ा एक्शन लेते हुए मंत्री आलमगीर आलम के PS और उनके नौकर को गिरफ्तार कर लिया है। बाकी सब कुछ आपको इस वीडियो में विस्तार से बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। झारखंड में राज्य सरकार के मंत्री आलमगीर आलम के PS संजीव लाल और उसके नौकर जहांगीर आलम को ED ने गिरफ्तार कर लिया है। सोमवार को जब ED ने PS संजीव लाल के नौकर के घर छापेमारी की थी तो वहां से 30 करोड़ से ज्यादा कैश मिला था। बाद में अन्य जगहों पर भी छापेमारी की गई और 3 करोड़ से अधिक कैश बरामद किया गया। वहीं प्रवर्तन निदेशालय ने झारखंड में बड़ी मात्रा में कैश बरामद करने के मामले में बड़ा एक्शन लेते हुए मंत्री आलमगीर आलम के PS संजीव लाल और उनके नौकर जहांगीर आलम को गिरफ्तार कर लिया है। सूत्रों ने बताया कि दोनों को रात भर की पूछताछ के बाद धन शोधन निवारण अधिनियम के प्रावधानों के तहत हिरासत में लिया गया और फिर अरेस्ट कर लिया गया है। सोमवार को ED ने जब राज्य के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम के PS संजीव लाल और उनके घरेलू नौकर जहांगीर आलम के घर पर छापा मारा तो यहां नोटों का भंडार मिला था। इतनी बड़ी मात्रा में कैश मिलने के बाद नोट गिनने के लिए बैंक कर्मचारियों को नोट गिनने वाली मशीनों के साथ बुलाया गया। इस मामले में कुल छह जगहों पर छापेमारी हुई। कुल पैंतीस दशमलव तेईस करोड़ रुपए का कैश बरामद किया गया है। ED ने बीते साल चीफ इंजीनियर के यहां दस हजार रुपए की रिश्वत के मामले में छापेमारी की थी। इस दौरान उनका बयान दर्ज किया गया। उन्होंने बताया कि मिनिस्टर के यहां रिश्वत का पैसा पहुंचाया जाता है। उसके बाद झारखंड के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम का नाम पहली बार सामने आया था। इस जांच के दौरान ही आलमगीर के निजी सचिव संजीव लाल का नाम सामने आया और अब संजीव लाल के घर में काम करने वाले नौकर के यहाँ ये कैश बरामद हुआ और जिसके बाद से अब दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो जैसा कि सुबह सुबह यह बड़ा एक्शन ED के द्वारा लिया गया है। ED के द्वारा आज जो मंत्री आलमगीर आलम के PS और उनके नौकर को गिरफ्तार कर लिया गया है। सुबह सुबह यह एक्शन लिया गया है और दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है।
फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे फर्स्ट बिहार झारखंड। अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
26 वर्षों में 17,000 से अधिक डॉक्टर बना चुका बिहार एवं झारखंड के छात्रों एवं अभिभावकों के बीच सर्वाधिक विश्वसनीय एवं लोकप्रिय संस्थान गोल नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट। हमारा विश्वास गोल के साथ।